गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज जो है एक बताने जा रहे हैं आपको belt conveyor की power calculation. जैसे अपना बैगास बेल्ट हुआ है ना, इसी प्रकार कोई भी बेल्ट हो उसकी पावर कैसे निकाली जाती है, मतलब कि उस पर मोटर कितने का लगेगा। ठीक है, तो ये बहुत ही बढ़िया टॉपिक है, कमेंट बॉक्स में आया भी हुआ था, तो हमने कहा कि चलिए आज इसी पर डिस्कशन किया जाए। तो विद एग्जाम्पल के साथ में एक बताएंगे कि कितने की मोटर लगेगी। ठीक है, चलिए ये तो आप देख रहे होंगे, ये टेल शाफ्ट, ये हेड शाफ्ट, बेल्ट मान लिया इस प्रकार ऐसा है। चलिए ले लेते हैं बेल्ट की ये लेंथ, जो वर्किंग लेंथ आ रही है 100 मीटर है, और ये इंक्लाइंड है, हम इंक्लाइंड का ही बता रहे हैं। इसकी हाइट टेल से और हेड का ये लिया जाएगा तो मान लिया 25 मीटर है हाइट। ठीक है, कुछ गिवन डाटा है। टोटल बेल्ट की लेंथ मान लिया 210 मीटर है। ठीक, चौड़ाई उसकी मतलब विड्थ 650 एम एम, बेल्ट की थिकनेस 10 एम एम, और ये हो रहा कि मान लिया 50 टन का लोड जो है मटेरियल शिफ्ट हो रहा है फ्रॉम बेल्ट से, ये आपकी गिवन होगा, इसको बोलते हैं कैपेसिटी। ठीक है, तो सबसे पहले तो आप ये निकाल दीजिए कि इसे 50 टन है मटेरियल शिफ्ट होना है, तो 60 से भाग करके केजी प्रति मीटर में आप कन्वर्ट कर दें। ठीक, इजी है। अब जो आपके पास में गिवन डाटा है, मोटर के आरपीएम आपको मालूम है 1450 आरपीएम है। मोटर से गियर बॉक्स अटैच है, पचास इस टू वन का रेशियो। हेड पुली का जो ये डाया है ये आपको गिवन है 500 एम एम, और देखिए पुली के ऊपर एक रबर की लैगिंग होती है, उसकी थिकनेस मान लिया 10 है तो टोटल हो जाएगी 20, और टोटल डाया आप हेड पुली कितना हो जाएगा 500 प्लस 20 लैगिंग का करके 520 एम एम, मतलब 0.52 मीटर। क्लियर। अब चलिए एक स्पीड कैलकुलेशन करते हैं। सबसे पहले हम करेंगे क्या, स्टार्टिंग कहाँ से होगी। स्टार्टिंग करते हैं जो अपना हेड पुली है उसके आरपीएम, क्योंकि आपके पास में गिवन डाटा है। ठीक है, तो इससे आप इसके आरपीएम निकाल देंगे सीधे सीधे 1450 आरपीएम जो मोटर घुमा रही है, गियर बॉक्स से अटैच ये हेड पुली है, पचास इस टू वन का रेशियो 50 से डिवाइड करके 29 आरपीएम आ गया। ठीक, यहाँ तक क्लियर हो गया।
अब आप निकालिए, देखिए after the calculator the revolution how much displacement head pulley. अब ये इतने आरपीएम से हेड पुली घूम रही है, तो आप सीधे सीधे सरकमफेरेंशियल स्पीड निकाल दीजिए। पाई डी एन आपको मालूम है, पाई की वैल्यू 3.14, डाया आप हेड पुली कितना भी आपको निकाल के दिखाया 520 एम एम, मतलब 0.52 मीटर, यहाँ रख दे। 29 आरपीएम आया तो 47.35 मीटर प्रति मिनट, मतलब ये इतना लीनियर स्पीड इसकी आ गई, इतना डिस्प्लेसमेंट हुआ। जब ये हेड पुली इतना घूमेगी तो बेल्ट कितना आगे जाएगा, 47.35 मीटर प्रति मिनट, मतलब एक मिनट में इतने मीटर बेल्ट डिस्प्लेसमेंट होगी। ठीक है, अब इसके बाद देखिए समझने की बात है, आप समझेंगे तभी आएगा समझ में, धीमे धीमे बिल्कुल आराम से समझिएगा, कहीं कंफ्यूजन होना नहीं चाहिए। अब इसके बाद क्या करेंगे, ये तो आपका ये निकल गया, ठीक है, इतने मीटर प्रति मिनट बेल्ट डिस्प्लेसमेंट हुआ। अब आप निकालिए material in 1 metre belt, एक मीटर बेल्ट में आपका मटेरियल कितना पड़ा हुआ है। ये 100 मीटर का था, कैपेसिटी आपको मालूम है कि इतने, इतनी कैपेसिटी है। इस कैपेसिटी का अब देखिए यहाँ यूज होगा, क्या होगा, बेल्ट की capacity divide by the belt speed. 833 KG प्रति मिनट ये हुआ और 47.35 जो आया हुआ है इससे डिवाइड करेंगे तो 17.59 केजी प्रति मीटर। ओके, अब ये निकल गया। अब निकालिए वेट, 100 मीटर मटेरियल ये शिफ्ट करना है, भाई 100 मीटर आपकी वर्किंग लेंथ है, अभी हमने आपको दिखाया था। तो जब इतने केजी एक मीटर में है तो 100 मीटर में कितना केजी होगा, इतना केजी होगा, ठीक, 1759, एक हजार सात सौ उनसठ केजी ये वेट निकल गया। और अब इसके बाद देखिएगा सेल्फ बेल्ट का वेट भी आपको कैलकुलेट करना, भाई बेल्ट का भी तो अपना भी तो कुछ वेट होगा। जब मोटर में हम पावर लगाएंगे तो आखिर बेल्ट का प्लस मटेरियल को इंक्लूड करके ही तो पावर पूरी टोटल निकल के आएगी। इसलिए यहाँ सबसे पहले निकालिए बेल्ट का वेट। बेल्ट के वेट के लिए आपको मालूम है weight equal to volume into density, ठीक। वॉल्यूम क्या हो जाएगा, भाई बेल्ट है इसका वॉल्यूम क्या होगा, जो उसकी लंबाई होगी, जो उसकी चौड़ाई होगी और जो उसकी थिकनेस होगी, दोनों तीनों का मल्टीप्लाई, वॉल्यूम निकल गया। डेंसिटी इसका आप नोट कर लीजिएगा 1360 केजी प्रति मीटर क्यूब होता है बेल्ट का।
मल्टीप्लाई कर दिया, एक हज़ार आठ सौ छप्पन दशमलव चार के जी आ गया। ओके, अब देखिए टोटल वेट कितना हुआ, एक तो भाई सेल्फ का बेल्ट का जो वेट है प्लस मटेरियल का वेट, दोनों को ऐड कर दिया तो आपका ये आ गया टोटल नेट वेट आ गया। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हुआ। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब टोटल वेट निकलने के बाद में बेल्ट पुल करेगा, घूमेगा, तो बेल्ट का एक पुल निकालेंगे, उसका फार्मूला है टोटल वेट, जितना वेट आया हुआ है इनटू फ्रिक्शन कॉफिशिएंट, क्योंकि बेल्ट और पुली के बीच जो चलेगी तो वहाँ पर फ्रिक्शन जनरेट होगा। तो सबसे पहले बेल्ट का पुल निकाला जाएगा, इसमें फ्रिक्शन कॉफिशिएंट पॉइंट फाइव लिया जाता है। तो total weight multiplied by point five equal to अट्ठारह सौ सात दशमलव सात के जी आ गया। ठीक है, इसको हमने ए लिख दिया। अभी समझ लीजिए इक्वेशन नंबर एक हुआ। दूसरा क्या होगा, चूंकि ये इंक्लाइंड है, ठीक है, सर्टेन एंगल है, तो वहां क्या होगा कि एक ग्रेविटी का भी पुल आएगा, बाई ग्रेविटी का। तो बाई ग्रेविटी के लिए क्या है, टोटल वेट अपान बेल्ट की लेंथ, जो वर्किंग लेंथ है, ठीक है, टोटल लेंथ न ले लीजिएगा जो हमने 210 मीटर लिया हुआ, जिस पर मटेरियल है उसका लेंथ, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाई बेल्ट की हाइट। तीनों चारों चीज आपके सबके गिवन है। बेल्ट की हाइट 25 मीटर, टोटल वेट आपको मालूम है तीन हजार छः सौ पंद्रह दशमलव चार और बेल्ट की लेंथ 100, तो क्या निकल गया नौ सौ तीन दशमलव पचासी के जी। ये ए पार्ट था, ये बी पार्ट था, दोनों को ऐड कर देंगे तो टोटल निकल जाएगा टोटल पुल। क्लियर हुआ यहां तक? दोनों को जोड़ दिया, दो हजार सात सौ ग्यारह दशमलव पचपन के जी। ठीक, अब यहां से आता है आपका रिक्वायर्ड पावर। टोटल पुल कितना हुआ है मल्टीप्लाइड बाई बेल्ट की स्पीड आप निकाल चुके हैं मीटर प्रति मिनट में, जो सैंतालीस दशमलव पैंतीस आया था, उससे आप इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये कितना आ गया केजी मीटर प्रति मिनट। अब आप ये देखिएगा इसका डायमेंशन केजी मीटर प्रति मिनट, ठीक है। अब एक चीज आप केवल केवल याद रखिए कि वन एच पी इक्वल टू चार हजार पाँच सौ तिहत्तर दशमलव एक के जी मीटर प्रति मिनट होता है। ठीक, अब आपका आया हुआ है एक लाख अट्ठाईस हज़ार तीन सौ इक्यानवे दशमलव नवासी के जी मीटर प्रति मिनट। तो इसमें से जो रिक्वायर्ड पावर है वन एच पी में इतने के जी मीटर प्रति मिनट होता है, इससे आप डिवाइड कर दीजिए, टोटल सीधा सीधा एच पी निकल गया अट्ठाईस एच पी। किलोवाट में निकालने के लिए आपको मालूम वन पॉइंट थ्री थ्री से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो सैंतीस दशमलव चौंतीस किलोवाट निकल गया। ये तो आपकी आई रिक्वायर्ड पावर, ठीक, इतनी पावर रिक्वायर्ड है। लेकिन ये हम आपको बहुत पहले भी बता चुके हैं कि जो भी हमारी रिक्वायर्ड पावर आती है, इंस्टॉल्ड पावर उससे ज़्यादा का इंस्टॉल्ड किया जाता है। उसमें किसका मल्टीप्लाइड होता है? सेफ्टी फैक्टर का। ये देखिए, installed power equal to required power multiplied by safety factor. Safety factor हम 1.5 का लेते हैं, 1.6 चलता है, 1.5 जनरली यही लिया जाता है। तो सीधा मल्टीप्लाइड करके छप्पन किलोवाट ये फाइनल मोटर आ गया अपना। ठीक, क्लियर हुआ? जब आप स्टेप बाय स्टेप चलेंगे तभी आपको ये चीज़ें समझ में आएंगी और बहुत इजी है। आप अपने यहाँ का डाटा वगैरह लेके इससे कैलकुलेट करके देखें, जो आपकी इंस्टॉल्ड पावर होगी ये यही निकल के आएगी। जब आप अपना डाटा लेंगे तो उस हिसाब से करेंगे तो सेम निकल के वही आएगा जो वहाँ पे इंस्टॉल्ड है। क्लियर हुआ? तो ज़्यादा कोई टफ नहीं था, केवल समझने की बात थी और स्टेप बाय स्टेप यदि आप करेंगे तो आगे की चीज़ अपने आप क्लियर होती चली जाएगी। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो please like share and subscribe करें और अपने नोट्स बनाएं। जो जो चीज़ें कमेंट बॉक्स में आती है एक एक करके सभी का क्लियर करने की कोशिश करते हैं जितना भी टाइम अपने को मिलता है। लेकिन इसका फ़ायदा तभी है जब आप लोग पूरा देखें, समझें और अपने नोट्स तैयार करें। ठीक है, और कोई क्वेश्चन, कहीं कंफ्यूजन होगा तो आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, उसको हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। Thank you.